हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Adnan Khan और आप देख रहे हैं smart movies walk चैनल। आज हम रिव्यू करने वाले हैं नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई एक Korean web series Crash Landing on You. After Parasite अब एक बहुत ज़बरदस्त वेब सीरीज कोरिया की तरफ से निकल कर आती है जिसका नाम है Crash Landing on You. Crash Landing on You ये एक रोमांटिक कॉमेडी और एक्शन वेब सीरीज है जिसको डायरेक्ट किया है जोंग ह्यो ली ने, जिन्होंने इससे पहले Life on Mars, the Good Wife जैसी बेहतरीन वेब सीरीज को डायरेक्ट किया है। इस वेब सीरीज में टोटल 16 एपिसोड हैं और हर एक एपिसोड तकरीबन एक से डेढ़ घंटे लंबा है। हालांकि अगर मेरी नज़र से देखा जाए तो इस वेब सीरीज़ को 9 से 10 एपिसोड में ख़त्म किया जा सकता था। तो आइए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आपको बताते हैं कि आपको अपना इंपॉर्टेंट टाइम इस वेब सीरीज़ को देना भी चाहिए या नहीं, और क्या ये इतनी बेस्ट है जिसकी वजह से आपको ये देखनी भी चाहिए या नहीं। इस वेब सीरीज़ की स्टोरी शुरू होती है योन सोरी से, जो कि एक साउथ कोरिया की रिचेस्ट एंड सक्सेसफुल गर्ल है और उसका रिलेशन अपनी फैमिली के साथ कुछ ज़्यादा ठीक है नहीं, जो कि पैराग्लाइडिंग के दौरान तूफान की वजह से नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर में एंटर हो जाती है और नॉर्थ कोरिया में उसकी मुलाकात होती है कैप्टन री से, जो कि एक स्पेशल ऑफिसर है। इन सब के दौरान नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के रिलेशन कुछ ज़्यादा ठीक है नहीं और कैप्टन री हेल्प करते हैं यून सुरी को उसको सेफली उसके घर वापस पहुंचाने में। तो क्या यून सुरी अपने घर साउथ कोरिया वापस जा पाती है या नहीं और उसके साथ क्या-क्या होता है, ये सारी चीज़ें जानने के लिए आपको देखनी होगी ये वेब सीरीज़, जो कि मेरे हिसाब से आपके लिए एक मस्ट वॉच है। ये वेब सीरीज़ आपको शुरू में थोड़ा सा बोर करेगी, लेकिन स्लोली स्लोली ये अपने ट्रैक पर आ जाती है और आप इससे कनेक्ट हो जाते हैं। तो आइए बात करते हैं इस वेब सीरीज़ के डायरेक्शन की। इस वेब सीरीज़ का डायरेक्शन कमाल का है और साथ में इस वेब सीरीज़ में बहुत सारे सपोर्टिंग एक्टर्स भी हैं जिनको डायरेक्टर ने बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप करके दिखाया है। बात करें सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर लीड कैरेक्टर्स का परफॉर्मेंस ज़बरदस्त देखने को मिलेगा, साथ में सपोर्टिंग कैरेक्टर्स ने भी ज़बरदस्त काम किया है। और यहाँ पर मैं एडिटिंग की बात ज़रूर करना चाहूँगा। इसकी एडिटिंग इस वेब सीरीज़ को थोड़ा बोर बनाती है, इसको आसानी से 9 से 10 एपिसोड में ख़त्म किया जा सकता था। बात करें क्रिटिक्स की, तो ये वेब सीरीज क्रिटिक्स को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। उनकी रेटिंग 8 प्लस की है और I am D B पे इसकी रेटिंग 8.7 की है। तो फाइनली बात करते हैं मेरी रेटिंग की, तो मुझे ये वेब सीरीज़ कैसी लगी। मुझे फाइनली काफ़ी टाइम बाद एक रोमांटिक वेब सीरीज़ देखने को मिली जिसमें रोमांस, एक्शन, कॉमेडी सब कुछ था। तो ये वेब सीरीज़ मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा, कम से कम आप इस वेब सीरीज़ को एक बार तो देख ही सकते हैं। मेरी फाइनल रेटिंग है इस वेब सीरीज़ के लिए 7.5 स्टार आउट ऑफ 10। कुछ स्टार मैं इसकी लंबी लेंथ के लिए काटना चाहूँगा। तो गाइज अगर मेरा रिव्यू आपको ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं। अगर ये वेब सीरीज़ आपको ज़रा भी पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ये भी बताएं। मैं हूं Adnan Khan, आप देख रहे थे smart movies walk चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।